नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों मैं जो मैच कवर करने वाले हैं CWC League 2 का वनडे मैच है, जो कि दोस्तों में खेला जाएगा। SCO vs NAM teams के बीच डिप्लांस करेंगे इस वीडियो में फुल स्टेप इन्फो। दोनों टीमों के एक एक प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। इस मैच का हमारा टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है वो भी आपको इसी वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो लाइक करके आपने शुरुआत करना, आपका एक लाइक हमें उत्साहित करता है कार्य करने के लिए। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाले मैचेस की वीडियो आपको टाइम पे मिलती रहे। दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो आपने जल्दी से आके हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाना है, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ लिंक पे क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों कभी कभार लिंक वर्क ना करें तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम पे सर्च करके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे जाकर सर्च करें at the rate real F W P, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिखेगा। अठारह हज़ार छः सौ के आसपास सब्सक्राइबर का चैनल होगा, वही हमारा एकमात्र रियल चैनल है और उसी चैनल को आपने ज्वाइन करना। दोस्तों बात कर लेते हैं मैच की, तो मैच अब से कुछ देर बाद दोपहर में तीन बज के तीस मिनट से स्टार्ट होगा। और दोस्तों जो मैच होने वाला है टिटवुड ग्लासगो स्कॉटलैंड के अंदर ये मैच खेला जाएगा। यदि बात करें दोस्तों एक विकेट की, तो यहाँ का विकेट अभी तक ओवरऑल बैलेंस दिखा है। हालांकि दोस्तों बात करें मैं कि एवरेज स्कोर की, तो ओडीआई के अंदर यहाँ का एवरेज स्कोर दो सौ तीस से दो सौ पचास का रहता है। शुरुआती वर्ष में पेसर्स को मूवमेंट मिलता है, उसके बाद जो टेक्निकल स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है, ज़्यादा देर विकेट पर रुक पाते हैं, वो लोग यहाँ पर ठीक ठाक स्कोरिंग कर सकते हैं। दोस्तों दोनों टीम के बीच अभी रिसेंट में ही यहाँ पे एक हेड टू हेड मैच भी खेला गया था, जो last match head to head का हुआ था उसमें से स्कॉटलैंड की टीम ने सतहत्तर रन उस मैच में जीत हासिल किया हुआ था। स्कॉटलैंड ने पहले बैटिंग करते हुए दो सौ अट्ठावन किए थे छः विकेट पे पचास ओवर में, और स्कॉटलैंड की तरफ से कॉलम मैकलॉड ने पचास किए थे, जॉर्ज मुंशी ने इकहत्तर किए थे और उस मैच में सोफियान सारिफ ने पाँच विकेट निकाले थे। तो स्पेशली इस प्लेयर पर ध्यान दीजिएगा, और मैकलॉड काफ़ी बेहतरीन टेक्निकल बल्लेबाज हैं। इसके अलावा हमजा हम हमजा ताहिर को दो और मार्क वाट को दो विकेट मिले हुए थे। नामीबिया ने जवाब में एक सौ इक्यासी रन किए थे तैंतालीस ओवर में। लोहन लॉरेंस ने शानदार सैंतालीस रन बनाए थे, बहुत कम सिलेक्शन है विकेट कीपिंग सेक्शन में, जीएल में ट्राई कर सकते हो। लॉफ्टी ने पचास किए थे और ग्राहड रिस्पॉन्स ने उस मैच में तीन विकेट निकाले थे, दस ओवर पूरे डाले थे, जो कि इनकी टीम के कैप्टन है प्लस ऑलराउंडर है। वहीं टेंगामनी लुंगामनी उस मैच में खेलते जिसने दो विकेट निकाले थे। तो ये इनके हेड टू हेड मैच का परफॉर्मेंस था। उसके बाद दोस्तों दोनों ने जो लास्ट के दो मैच खेले थे, तो एक तो आपस में खेला था जिसमें स्कॉटलैंड ने जीत हासिल किया हुआ था, लेकिन लास्ट मैच में किया हुआ स्कॉटलैंड की टीम लास्ट मैच अपना नेपाल के यहाँ तो हार के आ रही, वहीं दोस्तों नामीबिया की टीम लास्ट मैच अपना नेपाल के यहाँ तो जीत के आ रही। तो नेपाल हो गई, स्कॉटलैंड हो गई, नामीबिया हो गई, तीनों लगभग एक तरह की ही टीम है और लगभग तीनों एक तरह से बराबर की टीमें कह सकते हैं, किसी को आप ज़्यादा एडवांटेज नहीं दे सकते। लेकिन दोस्तों स्कॉटलैंड को आप थोड़ा सा एडवांटेज इसलिए दे सकते हो कि उनको होम ग्राउंड मैच हो रहा है, तो आप स्कॉटलैंड के छः प्लेयर पिक कर सकते हो, नामीबिया के पाँच प्लेयर पिक कर सकते हो, इसलिए इस टाइप से आप स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन बनाइएगा। जीएल में सात चार का कॉम्बिनेशन दोनों को फेवर में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि कोई भी टीम किसी को भी यहाँ पे हरा सकती है, लेकिन थोड़ा सा हल्का सा एडवांटेज आप यहाँ पे स्कॉटलैंड को रख सकते हैं। इनकी तरफ से ओपनिंग करते देखेंगे काइल कॉटजर, उनके साथ ओपन करने आएंगे मैथ्यू क्रॉस। काइल कॉटजर ने कप्तानी छोड़ दी है, कुछ टाइम पहले कप्तान हुआ करते थे स्कॉटलैंड के, अभी तो उस टीम के लिए रिसीवर इंटर्न कैप्टनसी कर रहे हैं। काइल कॉटजर ने लास्ट गेम में छः रन किए नेपाल के अगेंस्ट, उससे पहले जो पहले मैच नमीबिया के अगेंस्ट हुआ था वहाँ पे उन्होंने उनतीस रन किए थे, तीन ओवर की बॉलिंग भी कराई थी। बॉलिंग ज़्यादा नहीं करते हैं, पाँच छः मैच में दो तीन ओवर डाल देते हैं कभी कभार। एक तरह से प्योर बैट्समैन है, हालांकि काफ़ी अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं, जब तक रहेंगे चौके मारते रहेंगे, काफ़ी मतलब ताबड़तोड़ प्लेयर है। तो अपनी टीम में एज ए प्लेयर ले सकते हो, लेकिन थोड़ा सा रिस्क रहेगा क्योंकि शुरुआत में नमीबिया की तरफ से नए बॉल से स्पेशली ट्रम्पलमैन बॉलिंग करेंगे, जान फ्रीलिंक डालेंगे तो वो लोग अच्छे बॉलर हैं, तो हो सकता है उतना ईजी ना रहे इनके लिए स्कोर करना, लेकिन फिर भी जीएल जरूर ट्राई कर लीजिएगा, सिलेक्शन काफ़ी कम है। इनके साथ ओपन करने आएंगे Matthew Cross, right hand batsman, wicket keeper बल्लेबाज। विकेट कीपरिंग सेक्शन से आप इनके साथ जा सकते हो क्योंकि ओपन करते हैं और पावर प्ले में ठीक ठाक शॉट्स खेल लेते हैं, लेकिन ये भी काफ़ी अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं, मतलब बिल्कुल बिल्कुल भी स्लो नहीं खेलते, जब तक रहेंगे चौके छक्के मारते रहेंगे। लास्ट गेम में दो रन करके आउट हो गए, उसके पहले अट्ठाईस किए थे ना विवेक कहेंगे, तो पच्चीस तीस कभी भी कर सकते हैं। तो दोनों ऐसे प्लेयर हैं जो कि ताबड़तोड़ खेलते हैं, इस वजह से इनका कोई भरोसा नहीं रहता, हो सकता है तीस चालीस भी कर जाए, हो सकता है दस के अंदर भी आउट हो जाए। तो मेरे हिसाब से इन दोनों में से आप किसी एक को ही लें, जिसको भी जो भी आपको बेटर लगता है। यदि टैलेंट वाइज देखेंगे, एक्सपीरियंस वाइज देखेंगे तो काइल कोटजल थोड़ा सा ज़्यादा टैलेंटेड है, लेकिन विकेट कीपिंग सेक्शन से आप इनके साथ भी जा सकते हैं। वन डाउन बैटिंग करते देखेंगे Callum McLeod, right hand batsman, right hand medium best bowling पहले किया करते थे, अभी रिसेंट बॉलिंग नहीं कर रहे, लेकिन ये इस टीम के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज हैं। टेक्निकल स्ट्रॉन्ग बैट्समैन, एक तरफ से एंकर करेंगे, बहुत समय लेते हैं, इंडिया में तक पुजारा टाइप ही खेलते हैं, मतलब प्लेस करते रहेंगे, बिल्कुल भी हवा में शॉट नहीं मारते। हाँ, आउट होंगे तो यदि थोड़ा सा बॉल नया हो गया तो पहला विकेट जल्दी मूवमेंट मिलेगा पेसर्स को, पहला विकेट जल्दी गिर जाएगा, तो फिर वन डाउन यदि जल्दी आ गए तो सामने वाली टीम से जान फील्डिंग अच्छे स्विंग बॉलर हैं, तो आउट होंगे तो स्लिप वगैरह में ही कैच जाएगा, ज़्यादा उठा के शॉट नहीं मारते हैं, एकदम एकदम ग्राउंड से ही शॉट खेलते हैं। तो काफ़ी कमाल के बल्लेबाज हैं। पहले मैच जो पचास किए भी नबी कहेंगे, लास्ट गेम में तेरह करके आउट हुए। अपनी टीम में एज प्लेयर जरूर रखें, बॉलिंग नहीं करा रहे हैं इसलिए कैप्टनसी के लिए मैं सेलेक्ट नहीं करूँगा। टू डाउन बैटिंग करते देखेंगे Richard Barrington, right hand batsman, right hand medium pace bowler, bowling एक एक बार ही करी हुई है, बैटिंग से कुछ खास फॉर्म नहीं चल रहा, सिर्फ जीएल ट्राई करें, स्मॉल लीग रिस्क रहेंगे। George Munsey left hand batsman, Namibia के अगेंस्ट पहले मैच में इकहत्तर रन किए थे, लास्ट गेम में चार करके आउट हो गए नेपाल के अगेंस्ट। हालांकि नेपाल की बॉलिंग काफ़ी तगड़ी है, इस वजह से नहीं चल पाए, लेकिन दोस्तों फिर भी नमीबिया के नमीबिया के अगेंस्ट लास्ट मैच में अच्छा स्कोर किया था। उसका रीजन साफ है क्योंकि जॉर्ज मुंशी ज़्यादातर स्पिनर में फंसते हैं, हिटर बहुत बड़े हैं, इस टीम के सबसे तगड़े हिटर हैं, लंबे लंबे छक्के मारते हैं और कई जगह उन्होंने टी ट्वेंटी वगैरह खेले हुए हैं। तो ओवरऑल देखा जाए हिटर तो अच्छे हैं, लेकिन यदि इस टीम के पास स्पिनर अच्छा नहीं है तो फिर पेसर्स को पीट देते हैं। तो आप समझ सकते हो जॉर्ज मुंशी इंपॉर्टेंट रहेंगे आज के मैच में, यदि बैट फर्स्ट हुआ तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। माइकल लेस अठारह की लास्ट गेम में चार की, बॉलिंग ज़्यादा करते नहीं तो आप आसानी छोड़ सकते हो। Mark Wood left orthodox last game में इसलिए कम ओवर की, लास्ट मैच नेपाल से काफ़ी जल्दी हार गए थे, नेपाल ने इनको पच्चीस ओवर पर जीत लिया था मैच सेकंड बैटिंग करते हुए, तो इसलिए मार्क वुड ने कम बॉलिंग की, नहीं अपने आठ से दस ओवर पूरे डालते हैं। पहले गेम में नौ ओवर डाल के दो विकेट निकाले हुए थे। नीचे देखेंगे Sufyan Sharif, right hand batsman, right hand medium pace bowler. पहला मैच जो नमीबिया के अगेंस्ट हुआ था उसमें पाँच विकेट निकाले थे, लास्ट गेम में चार ओवर डाले, विकेटलेस रहे। ये भी लगभग आठ से दस ओवर अपने पूरे करते हैं, लास्ट मैच जल्दी हार गए थे लोग इसलिए कम बॉलिंग करी, नहीं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे सोफियान सारे, कैप्टनसी के भी बड़ी ऑप्शन रहेंगे यदि बॉल फर्स्ट हो, क्योंकि डेथ ओवर में बॉलिंग करेंगे, शुरू नई बॉल से बॉलिंग करेंगे, नई बॉल से बॉलिंग करने आते हैं यहाँ पे हम, यहाँ पे सुफियान सारे यहाँ से गनमैन के साथ लास्ट लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं बॉल सीखे थे, तो ये इनके साथ शुरू में आ सकते हैं, लेकिन फिर भी अच्छे पिक रहेंगे, कैप्टनसी के बढ़िया ऑप्शन रहते हैं बॉल फर्स्ट में। नीचे देखेंगे दोस्तों main right arm medium last game में तीन विकेट निकाले, आठ ओवर डाल के प्लस चौंसठ रन भी बनाए, पहले मैच में एक विकेट मिला, जब भी मौका मिला अच्छा परफॉर्म किया, बेहतरीन मतलब एक तरह से बॉलिंग ऑलराउंडर कह सकते हैं, लेकिन बैटिंग करने की क्षमता रखते हैं। लास्ट मैच में not out चौंसठ की, लास्ट मैच में तो इनका दिन था, बैटिंग चौंसठ मारे, बॉलिंग से हार गए पच्चीस सौ रुपये, लेकिन फिर भी इसने तीन विकेट निकाले, तो मतलब उस दिन इस बॉलर का दिन था। कैप्टन ग्रैंड लीग में जरूर कर दीजिएगा। एंड्रे ने छः ओवर डाल के एक विकेट निकाला, right arm medium GL try करें। हमजा ताहिर बहुत अच्छे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हैं, लास्ट गेम में तो कम ही ओवर मिले क्योंकि जल्दी हार गए थे, लेकिन पहले मैच में आठ ओवर डाले थे तो दो विकेट निकाले थे, तो आप इनको भी पिक कर सकते हो, अच्छे स्पिनर हैं। बेंच में दोस्तों क्रिस ग्रिप्स को शायद टीम नहीं खिलाएगी क्योंकि बॉलिंग ज़्यादा करती नहीं और बैटिंग भी बहुत नीचे रहता है। तो दोस्तों आपके सामने स्कॉटलैंड का परफॉर्मेंस है, expected playing eleven with batting order लगभग आपको देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों इस मैच की जो हमारी दूसरी टीम रहने वाली है नमीबिया की, जो कि अपना लास्ट मैच मतलब पहला मैच अपना हार के आ रही थी, लास्ट मैच अपना जीत के आ रही नेपाल के अगेंस्ट। इनकी तरफ से आपको ओपनिंग करते देखेंगे लोहन लॉरेंस, उनके साथ ओपन करने आएंगे डिवाइन लॉकॉक। लेकिन दोस्तों उससे पहले बता दूं मैच का फाइनल अपडेट और उस मैच की फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो यदि आप नहीं जुड़े हो टेलीग्राम से तो तुरंत जुड़ जाइए। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके तुरंत आपने टेलीग्राम से एंट्री ले लेनी है। लॉरेंस ने पहले मैच में सैंतालीस किए थे, लास्ट गेम में अठारह करके आ रहे हैं और पहले मैच का जो परफॉर्मेंस है वो स्कॉटलैंड के अगेंस्ट थी, काफ़ी अच्छी अच्छे टच में लग रहे थे, उनके बॉलर्स को अच्छी कुटाई की हुई थी। राइट हैंड बैट्समैन है, प्लस कीपिंग भी करते हैं और कीपर इनके पास दो हैं, एक तो लॉरेंस है, दूसरे यहाँ से जेन ग्रीन है, देखना पड़ेगा। यदि लॉरेंस है कीपर मेंशन हो जाते हैं इस मैच में फिर से तो फिर आप इनको पिक कर सकते हो क्योंकि स्कोर भी अच्छा कर सकते हैं। ये दोनों काफ़ी युवा बल्लेबाज हैं, लोहान लॉरेंस और डिवाइन लॉकॉक दोनों ही डोमेस्टिक में काफ़ी अच्छा किए नमीबिया के लिए, इसलिए उनको इंटरनेशनल टीम में खेलने का मौका मिला। नहीं तो नमीबिया के लिए स्टेफन बार्ड और क्रिक विलियम्स ही पहले ओपन करा करते थे, लेकिन डोमेस्टिक में दोनों ने बेहतरीन स्कोर किया, इसलिए दोनों को मौका मिला। और लास्ट मैच में डिवाइन लॉकॉक में भी अच्छा दिखाया, इकतालीस रन किए। डोमेस्टिक के काफ़ी बड़े बल्लेबाज हैं, अच्छे हिटर हैं, जब तक रहते हैं चौके छक्के मारते रहते हैं, तो जीएल में जरूर ट्राई कर लीजिएगा। तो इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हो बैट फर्स्ट में। Craig Williams one down batting करने आएंगे, राइट हैंड बैट्समैन, एक्सपीरियंस की कोई कमी नहीं है, लास्ट गेम में इक्कीस किए, कभी कभार बॉलिंग कर जाते हैं तो चार ओवर की, राइट हैंड मीडियम में चार ओवर डाले विकेट लेते रहे तो कभी कभार, लेकिन रेगुलर बॉलर नहीं है, इसलिए सिर्फ जीएल ही ट्राई करें क्योंकि बॉलिंग का इनका भरोसा नहीं है। जैन गिर बल्लेबाज आसानी से आप छोड़ सकते हो। बात करें दोस्तों ग्रेहार्ड इरास्मस की, राइट हैंड बैट्समैन ऑब्रिक बॉलिंग इस टाइम थोड़ा ज़्यादा बॉलिंग कर रहे हैं। लास्ट गेम में पाँच ओवर डाले, एक विकेट निकाला, बाईस रन की। उसके पहले जो पहला मैच इन्होंने स्कॉटलैंड के अगेंस्ट खेलता हूँ, वहाँ पे दस ओवर पूरे डाल दिए थे बंदे ने और तीन विकेट निकाले थे। आज फिर स्कॉटलैंड के अगेंस्ट मैच है और लास्ट मैच में तीन विकेट लिए थे इरास्मस, तो आज अच्छा खासा बॉलिंग कर सकते हैं। तो आज कैप्टन वाइस कैप्टन के एक बेहतरीन चॉइस रहेंगे। भले ही लास्ट मैच में दो पे, मतलब जो पहला मैच स्कॉटलैंड के अगेंस्ट हुआ था उसमें दो रन की ही कर पाए थे, लेकिन बैटिंग से इस टीम के बेहतरीन बल्लेबाज में से एक है, टेक्निकल बल्लेबाज है, क्लास प्लेयर है, बेहतरीन शॉट्स लगाते हैं। अभी जो last season T twenty world cup हुआ तो उसमें भी काफ़ी अच्छा स्कोर किया था। तो ओवरऑल बेहतरीन ऑलराउंडर, मस्ट है पिक, कैप्टनसी के बढ़िया ऑप्शन। निकोल लॉफ्टन पचास साठ भाई अच्छे फॉर्म में चल रहा है, लास्ट गेम में छः ओवर बॉलिंग भी कर दी, रख लीजिए क्योंकि बैटिंग से टच में है और पहले मैच में स्कॉटलैंड के अगेंस्ट ही ने पचास मारे थे। तो नीचे आते हैं जब तक बॉल हरकत करना बंद कर देता है, मतलब जो बल्लेबाज जितना नीचे आएगा उतना बढ़िया स्कोर करते हैं। टॉप ऑर्डर में उतना ईजी नहीं होता स्कोर करना, बॉल नया होता है, स्विंग होता है, तो लॉफ्टी एटोन को भी आप रख लीजिएगा। जे जे इसमें छोड़ दीजिएगा, बहुत नीचे खेल रहे हैं, बॉलिंग कर नहीं रहे एक भी ओवर की, दोनों मैच में एक भी ओवर नहीं डाला। David Wiese right arm medium captaincy का बढ़िया ऑप्शन आएंगे। लास्ट गेम भी दो विकेट निकाले, लगभग सात ओवर कराए, अठारह रन किए। पहले मैच में दस ओवर पूरे डाले थे, विकेट लेस रहे, वो बात अलग है विकेट नहीं मिला, लेकिन एक्सपीरियंस बॉलर है, किसी भी कंडीशन में विकेट निकाल सकते हैं। और बैटिंग से जिस हिसाब की दोनों मतलब खास के स्कॉटलैंड की बॉलिंग है तो डेविड बीज किसी भी बॉलिंग अटैक की धज्जियाँ उड़ा सकते हैं, स्पेशली स्कॉटलैंड के बॉलिंग अटैक की, क्योंकि ये साउथ अफ्रीका के लिए क्रिकेट खेले हैं और डिफरेंट डिफरेंट कंट्री में जाकर टी ट्वेंटी खेलते हैं, पी एस एल खेलते हैं, सी पी एल खेलते हैं और इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट हर जगह खेलते हैं। I P L के भी कुछ मैचेस से बंदा खेला हुआ है। तो ओवरऑल देखें तो बेहतरीन ऑलराउंडर है, कैप्टनसी के सेफ ऑप्शन है, खासकर ओडीआई फॉर्मेट के अंदर। रबल ट्रम्पलमैन की बात करें दोस्तों, लेफ्ट आर्म पेसर, लास्ट गेम में सात ओवर डाल एक विकेट, उसके पहले आठ पे एक। ओवरऑल अच्छे पिक पिक कर सकते हो, बॉल फर्स्ट में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। जान फ्रीलिंक जरूर ले लीजिएगा, लेफ्ट आर्म पेसर है, साउथ अफ्रीका के प्लेयर हैं। लास्ट गेम में आठ ओवर डाल के दो विकेट निकाले, उसके पहले नौ पे जीरो, अच्छे खासे विकेट कभी भी निकाल के जा सकते हैं, तो फील्डिंग भी आपकी टीम में इंपॉर्टेंट है। बेर्नार्ड उसको जीएल ट्राई करिएगा, लास्ट गेम में दस ओवर डाल के दो विकेट निकाले। पहले मैच में तीन ओवर मिलते हैं, इनके ओवर कभी कभार कट जाते हैं, क्योंकि पहले मैच में यहाँ पे इनके ओवर क्यों कटे थे, क्योंकि दस ओवर भाई रिस्मस नहीं डाल दिए थे, तो ओवर तो किसी न किसी फिर कटना था, तो ये चीज़ हो जाती है। तो इनके बॉल, अब दोस्तों हम दोनों टीम के मेन बॉलर देख लेते हैं पहले, जिनके अच्छे खासे ओवर डालने के चांसेस हैं। तो दोस्तों यदि स्कॉटलैंड की बात करें तो इनके जो चार बॉलर ये दिख रहे हैं, ये अपने दस दस ओवर लगभग पूरे करके जाएंगे, चालीस ओवर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। यदि किसी का पिटाई होगा तो एक आध ओवर भलाई कट जाए। इवन पाँच बॉलर दोस्तों मार्क वट भी इसी कंडीशन में आते हैं, तो इनके जो पाँच बॉलर हैं यही अच्छा खासा ओवर करके जाने वाले हैं, जिसमें से अच्छे खासे जो चांसेस हैं दस ओवर पूरे डालने को, सुफियान सारिफ हो गए, मार्क वट हो गए और यहाँ से हमजा ताहिर हो गए, जीवन हो गए। एंड्री नेल के यदि कभी कभार और कटते हैं और ये फिर किसी बॉलर की पिटाई होती है उसको और करते हैं, तो ये वो फिर माइकल लिस्क डाल सकते हैं या रिची बरेंटर डाल सकते हैं, काइल कॉटजल डाल सकते हैं एक आध ओवर, तो वो एक आध ओवर किसी और को मिल सकता है। वही दोस्तों नमीबिया की बात करें तो इनके जो मेन बॉलर हैं उसमें से एक तो जान फ्रीलिंक हो गए, दूसरे डेविड बीज हो गए, तीसरे रोबेल ट्रम्पनमल हो गए। ये तीन बॉलर हैं जो अपने लगभग तीस ओवर करा के जाएंगे। बाकी का जो बीस ओवर है उसका भरोसा नहीं, बर्नार्ड स्कूल से कभी भी कोई कितने भी ओवर कट कट सकते हैं इनके। एक तो ये, ये हो गए चौथे बॉलर, पांचवें बॉलर इस्मस हो गए, छठवें क्रिक विलियम्स, इसके अलावा लॉफ्टी ईटन, इनके पास बहुत बॉलिंग ऑप्शन है। लेकिन जो मैंने तीन बताए, फ्रेडलिंक, ट्रम्पलमैन, बीजी, इनके ओवर नहीं कटेंगे। अब दोस्तों इस मैच का टीम क्या है, चलिए टीम देखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुबेरा फैंटेसी ऐप के बारे में बता देता हूँ। तो दोस्तों कुबेरा फैंटेसी दोस्तों यदि आपको कैप्टन वाइस कैप्टन के झंझट में नहीं पड़ना है और आपको क्लैश से बचना है तो आपके लिए एक परफेक्ट एप्लीकेशन है कुबेरा फैंटेसी, जहाँ पे पर्सनली मैं भी खेलना बहुत पसंद करता हूँ। और आप इस एप्लीकेशन के मेरे विनिंग स्क्रीनशॉट भी जाकर टेलीग्राम पे चेक कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों इस एप्लीकेशन का जो एक मेन फीचर्स है डुओ मोड, ये, ये इस एप्लीकेशन को बाकी फैंटेसी ऐप से खास बनाता है। तो दोस्तों इस मोड की मदद से आप अच्छा खासा पैसा डेली विन कर सकते हो सिर्फ थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके। तो उसके लिए आपने क्या करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में आपको कुबेरा फैंटेसी का लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके तुरंत कुबेरा फैंटेसी डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद साइन अप कर लीजिए। साइन अप करते वक्त रेफर कोड पांडे इलेवन जरूर डालिएगा, जिससे आपको सौ रुपये का बोनस मिलेगा और केवाईसी करते हुए आपको बीस रुपये का एक्स्ट्रा रियल कैश मिलेगा। उसके बाद जैसे आप साइन अप कर लोगे ऐसे आपके सामने मैचेस ओपन हो जाएंगे और ऑलमोस्ट सारे मैचेस पे आपको डुओ मोड देखने को मिल जाता है। कुछ कुछ मैचेस में नहीं होता लेकिन उसमें भी ऐड हो जाता है कुछ टाइम बाद। तो ये ये जो डुओ मोड दिखता है उस पर आपने उसी मैच पे आपने क्लिक करना है जिस भी मैच को आपको खेलना है। एग्जाम्पल के लिए हम यही मैच ले लेते हैं जो कि यहाँ पे ऊपर दिख रहा है वेस्ट इंडीज और बांग्लादेश का। इस मैच पर हम क्लिक करेंगे जैसे ही आपके सामने यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखेंगे ऊपर, क्लासिक, डुओ और क्विंटो। क्लासिक मोड सेम होता है जैसे आप ग्यारह प्लेयर की टीम बना के बाकी फैंटेसी ऐप में खेलते हो वैसे ही खेलते रहते हो, तो इसका कुछ खास मतलब है नहीं। हम बात करते हैं डुओ मोड की। तो आपने डुओ पे यहाँ पे क्लिक करना है। तो जैसे आप डुओ पे क्लिक करोगे आपके सामने पाँच प्लेयर आ जाए आ जाएंगे। आप जिस भी मैच पे क्लिक करोगे उस मैच के पाँच प्लेयर आपके सामने शो हो जाएंगे। तो आपने यहीं पे बीच में आपने क्लिक कर देना है। तो जैसे आप बीच पे क्लिक करोगे आपके सामने सारे कॉन्टेस्ट आ जाते हैं। तो जो भी आपका बजट है उसी कॉन्टेस्ट पे आपने क्लिक करना है। एग्जाम्पल के लिए मैं यही कॉन्टेस्ट ले लेता हूँ जो पचपन सौ में दस हज़ार वाला है। तो इस पर मैंने क्लिक किया, वही वही पांच प्लेयर आपको दिखे जो शुरू में दिखे थे। अब इन पांच में से आपको एक पिक करना है। यहाँ पे एक बंदा ऑलरेडी ज्वाइन करके पहले से बैठा है, तो उसने किसको पिक किया वो जानने के लिए आपने लीडर बोर्ड पे क्लिक करना होगा। तो लीडर बोर्ड में हमने क्लिक किया, उसने निकोलस पूरन को ले रखा है। तो अब आप निकोलस पूरन को इन पाँच में से नहीं ले पाओगे। निकोलस पूरन को छोड़ के बाकी चार में से यदि आपको लगता है कि इनमें इन चार में से कोई भी बंदा ऐसा है जो निकोलस पूरन से ज़्यादा पॉइंट दे सकता है तो आप उसको पिक कर सकते हो। यदि आपको लगता है तमीम इकबाल देगा निकोलस पूरन से ज़्यादा पॉइंट, तो आप इस पर जाइए, ज्वाइन कॉन्टेस्ट पे क्लिक करें और आपका कॉन्टेस्ट ज्वाइन हो जाएगा। लेकिन यदि आपको ऐसा लगता है कि निकोलस पूरन ही सबसे ज़्यादा पॉइंट देने वाला है तो फिर आपको किसी खाली कॉन्टेस्ट पे जाना होगा जो खाली हो, और उस कॉन्टेस्ट पे जाके आप निकोलस पूरन को भी आप पिक कर सकते हो। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप किसी ऐसे कॉन्टेस्ट को ही ज्वाइन करो। यहाँ पर भी कोई खाली नहीं है, यहाँ पर सिर्फ यही खाली दिख रहा है, बाकी अभी धीरे धीरे कॉन्टेस्ट खाली होते रहते हैं। अच्छा, बहुत लोग खेल रहे हैं भाई, तो इतना ट्रैफिक हो रहा है, तो इसलिए कह रहा हूँ आप पीछे मत रहो, आप तुरंत इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाइए। मेनली फंडा दोस्तों क्या है मैं आपको समझा देता हूँ कि जो पांच प्लेयर मिलते हैं उनमें से एक आप पिक करोगे, एक आपका अपोनेंट पिक करेगा। जैसे इसने इसको निकोलस पूरन को ले रखा है, एक आप एक आपका अपोनेंट जिसके भी ज़्यादा पॉइंट आएंगे, बाकी के प्लेयर से मतलब नहीं रहेगा। यदि आपके अपोनेंट ने इसको पिक किया, आपने इसको पिक किया, तो उन दोनों में से, उन दो प्लेयर में से जिसके भी ज़्यादा पॉइंट आएंगे विनर वही रहने वाला है। तो आपने मेन क्या करना है, जिसको आपके अपोनेंट ने पिक किया उससे ज़्यादा देने वाला प्लेयर यदि आपको दिख रहा है तो ही आप पिक करें। तो बहुत आसान है। और दोस्तों मेरी क्या पिक रहती है, किस प्लेयर, इन पाँच जो पांच प्लेयर होते हैं इनमें से मेरा कौन सा पिक रहेगा डेली हर एक मैच का, मैं इस मैच की बात नहीं कर रहा हूँ, तो वो मेरा एक प्लेयर कौन रहेगा, किस प्लेयर पर मैं अपना पिक कर रहा हूँ, किस प्लेयर पर मैं अपना इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, वो सारा कुछ मैं टेलीग्राम पर बताता हूँ। तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में लिंक है, क्लिक करके तुरंत कुबेरा फैंटेसी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और साइनअप कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए ज़बरदस्त विनिंग करने के लिए। तो जाइए एक बार जरूर ट्राई करें। इंस्टेंट में विड्रॉल है, नॉर्मल विड्रॉल भी है, नॉर्मल विड्रॉल भी यहाँ पे सेम डे मिल जाता है। ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, बहुत लोग खेल रहे हैं, आपने देखा एक भी कॉन्टेस्ट खाली नहीं थे, तो ज़रूर ट्राई करें और बाकी मज़ा उठाएं। और टेलीग्राम पे जरूर जुड़ जाएँ, डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में लिंक दिया हुआ है। दोस्तों बात कर लेते हैं हम टीम की। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं मैथ्यू क्रॉस के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन में दोस्तों मैंने कालू मैकलॉड, जॉर्ज मुंशी और ऐसे जे लॉफ्टी इटन और ऐसे जी इरसमस को पिक किया हुआ है। ऑलराउंडर सेक्शन से डेविड बेज मेरे पास हैं, सोफियान सारिफ और ऐसे जान फेडलिंग हैं। बॉलिंग सेक्शन से मैंने दोस्तों जी मैन, मार्क वट और ऐसे आर ट्रिपल वन को अपनी टीम में रखा हुआ है। कैप्टन दोस्तों मैंने डेविड बेज को किया हुआ है, जो कि आपको लोअर मिडल ऑर्डर में बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, प्लस आठ से दस ओवर की बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे। वाइस कैप्टन दोस्तों मार्वेल में से आपको मिडल ऑर्डर बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, प्लस दो मैच के अंदर पंद्रह ओवर उन्होंने डाले हुए हैं तो पाँच सात ओवर बॉलिंग भी कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों मेरे सीबीसी जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। इसके अलावा दोस्तों यदि बॉल फर्स्ट होता है स्कॉटलैंड का तो आप सोफियान सारेब को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। बैटिंग से कोई खास प्लेयर को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि बैटिंग इस विकेट पर थोड़ा सा मुश्किल है। बाकी अभी के लिए तो टीम यही रहेगा। अभी के लिए मैं इसी टीम से कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूंगा, लेकिन दोस्तों फाइनल टीम नहीं है क्योंकि फाइनल टीम आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। तो फाइनल टीम के लिए अपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाएँ। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा और कुबेरा फैंटेसी ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में उसका भी लिंक मिल जाएगा, काफ़ी शानदार है और इस मैच की पिक भी मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। वीडियो वॉच करने के लिए दिल से धन्यवाद।